हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel easy English class में। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर आज मैं बताऊंगा कि से और टेल में क्या difference होता है, क्या फ़र्क होता है। से और टेल में क्या फ़र्क होता है, सेड और टोल्ड में क्या फ़र्क होता है, यानी कहाँ पर और कब क्या यूज़ करना है इसके बारे में तरतीब से बताऊंगा। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। देखिए यहाँ से देखिए, मुकेश सेज, ठीक है, यहाँ पर लिखा हो देखिए मुकेश सेज मी, मुकेश मुझसे कहता है। यहाँ पर लिखा मुकेश टेल्स मी, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए मुकेश सेज मी, ये गलत हो जाएगा, ये गलत है। मुकेश टेल्स मी ये सही है। फिर आगे देखिए मुकेश टेल्स टू मी, ठीक है, मुकेश टेल्स टू मी ये गलत हो जाएगा, और मुकेश सेज टू मी ये सही हो जाएगा। अभी आगे देखिए तो बताएंगे, यानी से, से मीन्स होता है कहना, कुछ कहना है, बताना, बोलना, ठीक है, कभी ये सुनाना भी हो जाता है। उसी तरीके से टेल मीन्स भी होता है किसी पर्सन से कुछ कहना, ठीक है। देखिए जो से की मीनिंग होती है उसका मतलब होता है कुछ कहना, बताना, बोलना, लेकिन जो टेल की मीनिंग होती है वो किसी पर्सन से नहीं, किसी इंसान से, किसी व्यक्ति से कुछ कहना, बताना, बोलना होता है। <clears throat> देखिए आगे देखिए, मुकेश did not say, Mukesh ने कुछ नहीं कहा। मुक-, मुकेश did not say, Mukesh ने नहीं कहा या नहीं बोला, ठीक है, मुकेश did not say, Mukesh ने नहीं कहा। आगे देखिए, Mukesh did not tell me, Mukesh ने मुझसे नहीं कहा। अब देखिए यहाँ पर से के बाद में कोई पर्सन नहीं आया है, इसलिए यहाँ पर से को रखा गया, यहाँ पर पर्सन आया इसलिए टेल रखा गया। और अगर यहाँ पर मी लगा देंगे तो ये गलत हो जाएगा, और अगर यहाँ से मी हटा देंगे तो ये भी गलत हो जाएगा। यानी से के साथ कोई पर्सन नहीं होता और टेल के साथ एक पर्सन होता है, इसलिए ये सही है, ये सही है, ठीक है, और ये भी सही है, क्योंकि अगर इसके साथ कोई पर्सन लगा देंगे तब गलत हो जाएगा। आगे देखिए, He wants to say something about his friend. He wants to say, वो कुछ, हाँ, वो कहना चाहता है। He wants to say something, वो कुछ कहना चाहता है about his friend, अपने दोस्त के बारे में, अर्थात अपने मित्र के बारे में वह कुछ कहना चाहता है। अब यहाँ पर कोई पर्सन तो है नहीं कि किससे कहना चाहता है, ठीक है, तो अब यहाँ पर से रखा गया है, अगर यहाँ पर टेल लगा देंगे तो गलत हो जाएगा ये। आगे देखिए, He wants to tell me, अब देखिए यहाँ पर मी आया। देखिए अगर यहाँ पर टेल लगा, लगा रहे हो तो इसके टेल के बाद में कोई नेम होना चाहिए या फिर प्रोनाउन होना चाहिए, ठीक है। अगर ये नहीं आ रहा है तो फिर ये यहाँ पर सही रखना पड़ेगा। तो he wants to tell me something about his friend, तो वो अपने मित्र के बारे में मुझसे कुछ कहना चाहता है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर लगा दे कि वो अपने मित्र के बारे में आपसे कुछ कहना चाहता है तो यहाँ पर यू लगा दीजिए या हर लगा दीजिए। बहरहाल कोई प्रोनाउन रखना ही पड़ेगा अगर टेल यूज़ करना चाहते हो। अगर टेल नहीं से लगाओगे तो ये फिर हटा दिया जाएगा, ठीक है। यानी अगर टेल लगा रहे हो तो फिर एक कोई ऑब्जेक्ट नहीं पर्सन को रखना पड़ेगा। आगे देखिए, What did Mohan say, what did Mohan say, Mohan ने क्या कहा। अब यहाँ पर भी कोई पर्सन नहीं है इसलिए इसको से ही रखा गया। What did Mohan tell you, Mohan ने आपसे क्या कहा, ठीक है। या फिर अगर यहाँ यू को हटा दें कि मोहन और हिम लगा दीजिए, मोहन ने उससे क्या कहा, मोहन ने मुझसे क्या कहा, तो मी लगा दीजिए। तो इस तरीके से यहाँ पर टेल अगर रख रहे हो तो एक नेम या कोई प्रोनाउन रखना ही पड़ेगा। आगे देखिए, क्योंकि इसके साथ एक पर्सन आता है टेल के साथ में। आगे देखिए, he said, उसने कहा, that meeting was cancelled, उसने कहा कि मीटिंग कैंसिल हो गई थी, ठीक है, मीटिंग कैंसिल हो गई थी। अब यहाँ पर सेड ही रखा गया क्योंकि इसका कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पर कोई पर्सन नहीं है इसके साथ में, इसलिए सेड ही रखा गया है। अच्छा, यहाँ पर देखिए ही टोल्ड मी, अब यहाँ पर एक पर्सन आया इसलिए इसको सेड यहाँ टोल्ड रखा गया है। यही होता है सेड और टोल्ड में difference होता है। अभी से और टेल क्या फर्क बताया, आप सेड और टोल्ड के बारे में जानिए यहाँ पर। तो he told me that meeting was cancelled, उसने मुझसे बताया कि मीटिंग कैंसिल हो गई थी, ठीक, उसने मुझसे बताया था कि मीटिंग कैंसिल हो गई थी, उसने मुझसे बताया मीटिंग कैंसिल हो गई थी। आगे देखिए, सोहन सेड, सोहन ने कहा that he didn't know that, Sohan ने कहा कि वह उसे नहीं जानता था या उसे नहीं पता चला, ठीक है, डिडंट नो that, उस, वह उसे नहीं पता चला, यह भी कह सकते हो। उसके बाद आगे देखिए सोहन टोल्ड हिम, अब देखिए यहाँ पर टोल्ड आया क्योंकि इसके साथ एक पर्सन आ गया है, तो सोहन टोल्ड हिम कंजक्शन यहाँ पर सॉरी कहाँ दैट लगाइए, और he didn't know that, Sohan ने उससे कहा कि वो उसे नहीं जानता, अर्थात उसे नहीं पता चला, उसके बारे में उसे नहीं पता चला, या यूँ कह दो कि वह उसे नहीं जानता था। Sohan said to him, Sohan said to him, Sohan ने उससे कहा, ठीक है, एक पर्सन का होना ज़रूरी है, तो सोहन, सोहन सेड टू हिम। अब उसके अब यहाँ पर हाँ देखिए एक यहाँ फ़र्क कायदे से देखना। अब अगर यहाँ सोचो कि यहाँ पर सेड था तो यहाँ पर हिम वो नहीं, पर्सन नहीं था, इस तब भी सेड आया है, और यहाँ पर पर्सन है तो टू फिर लगाना पड़ेगा, ठीक है। अगर यहाँ पर टू नहीं रहेगा तब अगर उसके साथ अगर हिम लगाओगे तो गलत हो जाएगा।
तो अगर हिम पर्सन रख रहे हो तो टू रखना पड़ेगा। तो सोहन सेड टू हिम, ठीक है। जैसे कि अगर यहाँ पर अगर डायरेक्ट अगर हिम रख देंगे तो ये गलत हो जाएगा, और अगर यहाँ से टू हटा देंगे डायरेक्ट हिम रखेंगे तब भी ये गलत हो जाएगा, तो अब यहाँ पर फिर टोल्ड रखना पड़ेगा। तो Sohan said to him that he didn't know that, ठीक है। आगे देखिए, हाँ यहाँ पर देख लीजिए एक एग्जाम्पल और है, Tell dad Mohan has come, ठीक है। टेल डैड, डैड से बताओ, टेल डैड डैड से बताओ, या कह दो टेल फादर, पिता से बताओ कि मोहन हैज़ कम, मोहन आ चुका है। एक बात और देखिए, a story, a joke, a lie, the truth, ठीक है, इनके साथ से का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है, इनके साथ कभी भी से नहीं आता है, आ, बस इनके साथ टेल ही यूज़ किया जाता है। बस फ्रेंड्स इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं और उम्मीद करता हूं अगर आ, वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thank you so much.